नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आशीष और आज की वीडियो में हम लोग एक एंटीबायोटिक दवाई के बारे में सीखेंगे जो कि दोस्तों दो मॉलिक्यूल से बनी है। इसमें कौन कौन सी मॉलिक्यूल मिलती है, इसके अलावा इसकी स्ट्रेंथ क्या रहती है, प्राइस कितना है और पैकेजिंग क्या मिलती है, इसका डोज किस तरह से लेना चाहिए और कितना दिन इस मेडिसिन को आप इस्तेमाल कर सकती है। इसके अलावा इसका यूज़ करने के दौरान अगर किसी पेशेंट में कुछ साइड इफेक्ट दिखाई देती है तो वो साइड इफेक्ट क्या क्या हो सकती है, ये सभी बातों को सीखेंगे इस वीडियो में। इसलिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा ताकि इस दवाई का संपूर्ण जानकारी आप लोगों को मिले। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग मेरे youtube channel में फर्स्ट टाइम आए तो प्लीज़ एक बार सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ साथ बगल वाले घंटों को भी एक बार प्रेस कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की वीडियो। ये जो एंटीबायोटिक टैबलेट है दोस्तों ये दो मॉलिक्यूल से बनी है। एक है दोस्तों इसमें ofloxacin, दूसरा है ornidazole. ये दो सॉल्ट से बनी है ये nor metrogyl Plus tablet. तो इसकी स्ट्रेंथ के बारे में बात कर लेते हैं। इसमें आप लोगों को ofloxacin मिलती है 200 mg, इसके अलावा ornidazole मिलती है 500 mg। तो ये एक शेड्यूल एस मेडिसिन है और किसी भी शेड्यूल एस मेडिसिन का इस्तेमाल करने से पहले इसका डॉक्टर से प्रिस्क्राइब करना ज़रूरी है। विदाउट प्रिस्क्रिप्शन इस दवाई का इस्तेमाल नहीं होती है। तो इसकी पैकेजिंग के बारे में बात कर लेते हैं। ये आप लोगों को 10 टैबलेट्स एक स्ट्रिप में मिलती है और जिसकी प्राइस है अस्सी रुपया। तो ये आप इंडिया में किसी भी मेडिकल शॉप में आसानी से मिल जाएगी। तो आइए आप बात कर लेते हैं इसका यूज़ के बारे में, कौन कौन सी समस्या या कौन कौन से बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए इस दवाई का इस्तेमाल की जाती है उसके बारे में जानते हैं। इस एंटीबायोटिक का सबसे ज़्यादा यूज़ होती है लूज मोशन की समस्या को ठीक करने के लिए। अगर किसी व्यक्ति में लूज मोशन की समस्या होती है उन दौरान उनको बार बार टॉयलेट आती है और दिन में चार से पाँच बार भी उनको टॉयलेट हो सकती है और टॉयलेट इतना नरम होती है कि जैसे पानी का जैसा तो टॉयलेट होती है तो उनके शरीर में से पानी का अभाव दिखाई देती है। इसके अलावा बहुत सारे पेशेंट में टॉयलेट के साथ साथ दोस्तों खून भी निकलती है। इसके अलावा भी चर्बी का भी समस्या हो सकती है, तो चर्बी अगर निकालते हैं टॉयलेट के साथ उन दौरान भी इस टैबलेट का इस्तेमाल की जाती है और जिसमें पेशेंट को बहुत ही अच्छी रिजल्ट मिलती है। इसके अलावा UTI infection, अगर किसी पेशेंट में UTI infection होने के दौरान उनकी यूरिन ट्रैक में इन्फेक्शन होती है, इसके अलावा मूत्रथैली में भी इन्फेक्शन हो जाती है। इसके कारण अगर पेशेंट को पेशाब रुक रुक के होना, पेशाब के साथ जलन होना, इसके अलावा बहुत सारे टाइम दिखाई जाती है जब पेशाब के साथ खून भी आ सकती है। तो ये सभी समस्याओं को ठीक करने के लिए एज ए एंटीबायोटिक इसी nor metrogyl Plus tablet का डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब की जाती है। वेजिनल इन्फेक्शन महिलाओं में दिखाई देती है, उनकी प्राइवेट पार्ट के अंदर या बाहर में दोस्तों रेडनेस बन जाना, खुजली होना, इसके अलावा उनको वाइट डिस्चार्ज भी दिखाई देती है। उन दौरान उनमें दोस्तों खुजली चलना, इसके अलावा उसमें पेशाब करने के दौरान उनमें दर्द भी होना, ये सारी समस्या हो सकती है। तो ये सभी समस्याओं को ठीक करने के लिए भी इस दवाई का इस्तेमाल की जाती है।
टाइफाइड फीवर को भी ठीक करने के लिए इस दवा का इस्तेमाल की जाती है, जिसमें पेशेंट को रुक रुक के बुखार आना, बुखार के साथ साथ उल्टी होना, तो ये सारी समस्या रहती है, तो उसको भी ठीक करने के लिए इस दवाई को इस्तेमाल की जाती है। महिला या पुरुष की प्राइवेट पार्ट में छोटे छोटे फुंसी बन जाना, उनमें दर्द या जलन होती है और इसके साथ साथ दोस्तों खुजली भी रहती है, तो ये सभी समस्याओं को ठीक करने के लिए भी एज ए एंटीबायोटिक इसी दवाई का इस्तेमाल की जाती है। ईयर इन्फेक्शन, बहुत सारे पेशेंट में कान की इन्फेक्शन होने के दौरान कान से पानी निकालना, इसके अलावा उसमें दर्द सूजन रहती है, तो उसको ठीक करने के लिए भी इस दवाई का इस्तेमाल की जाती है। skin infection, किसी भी पेशेंट में अगर skin infection दिखाई देती है, उन दौरान उनकी स्किन की ऊपर में रेड कलर की गोल चकत्ते बन जाना, उसमें दर्द रहना, खुजली चलती है, इसके अलावा उसमें जलन का भी महसूस होती है, तो उसको ठीक करने के लिए एज ए एंटीबायोटिक इस दवाई का इस्तेमाल की जाती है। सर्जरी करने का बाद जिस एरिया में टाका लगती है दोस्तों, उस टाके में बहुत सारे कारण से दोस्तों बैक्टीरिया इन्फेक्शन होने के दौरान उसमें सूजन होना, फूल जाना, इसके अलावा उनमें से दोस्तों पानी भी आ सकती है, तो ये सभी समस्याओं को ठीक करने के लिए भी इस एंटीबायोटिक को डॉक्टर द्वारा इस्तेमाल की जाती है। दांत में बैक्टीरिया इन्फेक्शन के कारण मसूड़ा फूल जाना, मसूड़े में दर्द होना या उसमें से खून निकलना, ये सारी समस्या हो सकती है, तो इसको भी ट्रीट करने के लिए इस दवाई को डॉक्टर द्वारा इस्तेमाल की जाती है। इस दवाई का यूज़ किस तरह से और कितना दिन तक इस दवा का इस्तेमाल करना चाहिए, जैसे दोस्तों किसी भी दवाई का डोज डॉक्टर द्वारा दी जाती है पेशेंट की कंडीशन को देख के, इसके अलावा उनकी एज एंड वेट को देख के। जो टैबलेट है एडल्ट के लिए आप दिन में दो टैबलेट इस्तेमाल कर सकते हैं। याद रखिएगा इस टैबलेट खाने का बाद ही इसका इस्तेमाल करना है, खाने से पहले इस दवा का इस्तेमाल नहीं कीजिएगा। इस मेडिसिन का डॉक्टर साहब आपको पाँच दिन से लेकर सात दिन तक इस्तेमाल करने का सलाह दे सकती है। अगर आपकी समस्या बहुत ज़्यादा है उन दौरान सात दिन से लेकर चौदह दिन भी इस दवा का इस्तेमाल करने का सलाह आपको दे सकती है। डॉक्टर साहब आपको जितना दिन के लिए और जैसे इसको इस्तेमाल करने का सलाह दे उस हिसाब से इस टैबलेट का इस्तेमाल कीजिएगा। इसका इस्तेमाल करने के दौरान अगर किसी पेशेंट में कुछ साइड इफेक्ट दिखाई देती है तो वो साइड इफेक्ट क्या क्या हो सकती है। पेट में दर्द होना, वॉमिटिंग होना, इसके अलावा उनका मुंह का टेस्ट चेंज हो जाती है, इसके अलावा कॉन्स्टिपेशन की समस्या भी दिखाई दे सकती है। इसके अलावा अनचाहे और भी दोस्तों कोई भी साइड इफेक्ट आपके अंदर में दिखाई दे तुरंत ही इस दवा का इस्तेमाल करना बंद कर दीजिएगा और साथ साथ अपने डॉक्टर से एक बार कंसल्ट जरूर कर लीजिएगा। आप बात कर लेते हैं क्या प्रेगनेंसी महिलाओं में ये दवा सेफ है क्या नहीं। दोस्तों ये जो टैबलेट है इसमें आप लोगों को दो सॉल्ट एक साथ मिलती है, डबल एंटीबायोटिक का डोज है दोस्तों। तो प्रेगनेंसी महिलाओं के लिए ये दवाई सेफ नहीं है। जब डॉक्टर साहब आपको प्रिस्क्राइब करें तभी इस दवा का इस्तेमाल कीजिएगा। और किसी किसी पेशेंट में दोस्तों इसकी इसी मॉलिक्यूल से एलर्जी होती है तो उन दौरान भी इस टैबलेट का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। इसके अलावा अगर आपकी किडनी की समस्या हो या लीवर की किसी भी प्रकार की कोई भी समस्या हो उन दौरान इस टैबलेट का इस्तेमाल नहीं होती है। ध्यान I hope दोस्तों आप लोगों को nor metrogyl Plus tablet के बारे में संपूर्ण इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी। तो ये सभी जानकारी आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा और साथ साथ मेरे Medilife चैनल को भी एक बार सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों मिलते हैं और एक फ्रेश वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।